साथ्यों आज देश भर की समुद्री सिमा में पॉट्स की केपिसिटी को भी बढ़ाया जा रहा है और नए पॉट्स का भी निर्मान तेजी से चल रहा है देश के पास करीब 21,000 किलोमेटर का जो जलमार्ग है वो देश के विकास में अधिक से अधिक कैसे काम आए इसके लिए प्रयास किये जा रहा है सागर माला प्रोजेक्ट के तहट आज देश भर में 500 से जादा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है लाखों करोड रुपिये के इन प्रोजेक्ट में से अनेख पूरे भी हो चुके साथियों समुद्री जल्मार्ग हो या फिर नदी जल्मार्ग हो भारत के पास संसाधन भी रहे हैं और एक्सपर्टाइज की भी कोई कमी नहीं रहे हैं यह भी तय है कि जल्मार्ग से होने वाला ट्रांस्पोर्टेशन सड़क और रेल मार्ग से कई गुना सस्ता पड़ता है और परियावरण को भी कम से कम नुक्षान होता है कि पिर भी कि इस दिशा में एक होरिस्टिक अप्रोच के साथ कि 2014 के बाद ही काम हो पाया है कि ये नदियां ये समंदर ये मोधी प्रधान मंत्र बने के बाद नहीं आया ये था लेकिन वो द्रश्टी नहीं थी जो 2014 के बाद आज देश अनुखव करता है आज देश भर की नदियों में जो इंडलेंड वाटर बेज पर काम चल रहा है उससे कई लेंड लॉग राज्यों को समंदर से जोड़ा जा रहा है आज बंगाल की खाडी में हिंद माचागर में अपनी ख्षमताओं को हम अभूत पुर्वरूप से विख्षित कर रहे हैं देश का समुत्री हिस्सा आत्म निर्भर भारत का एक एहम हिस्सा बनकर उपरें इसके लिए निरंतर काम चल रहा है सरकार के इन प्रयासों को गती देने के लिए एक और बड़ा कदम उठाये जा रहा है अब मिनिस्ट्री आफ शिपिंग का भी नाम बदला जा रहा है अब यह मंत्रा रहे मिनिस्ट्री आफ पोर्ट शिपिंग एन वाटर बेज के नाम से जाना जाएगा उसका विश्तार किया जा रहा है विख्षित अर्थ ववस्ताओं में जादातर जगों पर शिपिंग मंत्राले ही पोर्ट्स और वाटर वेज का भी दाइट पर संबालता है। भारत में शिपिंग मंत्राले पोर्ट्स और वाटर वेज से जोड़ी काफी कारियों को करता रहा है। अम नाम में अधिक्स पस्टता आने से काम में भी अधिक्स पस्टता आ जाएगी